दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको DDFIDs के MPG2 Type के Setabox की Complete यहाँ पर Channelist बताने वाला हूँ और सारे के सारे Channel की यहाँ पर मैं फिक्वेंसि बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सी फिक्वेंसि पर कौन-कौन से Channel यहाँ पर आमको देखने को मिलता है ताकि दोस्तों आप किसी भी चैनल को अपने DDFIDES के सेटा बोक्स में बड़े आसान इसे एड़ कर पाऊगे क्योंकि दोस्तों मुझे यहाँ पर कापी सारे लोगों की कमेंट मिलती है कि हमारे सेटा बोक्स में केवल 36 चैनल ही आते हैं हमारे सेटा बोक्स में केवल 60 चैनल ही आते हैं पूरे चैनल नहीं आते हैं इसलिए दोस्तों में यहाँ पर आपको कम्पलीटली जानकारे देने वाला हूँ कि DDFIDES के MPG2 टाइप के सेटा बोक्स में कौन-कौन से चैनल देखने को मिलते हैं और कौन-कौन से चैनल की क्या फिक्वेंसी होती है अगर आपके सेटा बोक्स में कोई चैनल एड़ नहीं होता है तो आपको उस चैनल को कैसे एड़ करना है उसका भी दोस्तों में इस वीडियो में आपको तरीका बताने वाला हूँ तो यहाँ पर दोस्तों डी डी फिक्वेंसी में टोटल दस ऐसी फिक्वेंसी हैं जिसके उपर सारे चैनल हमारे सेटा बोक्स के अंदर आते हैं तो यहाँ पर मैं सारी फिक्वेंसी हैं बताऊंगा मैं आपको बताऊगा कैसे कैसे आपको frequency setting को कैसे ऐन चैनल को आपको एड़ करना है यहां पर दोस्तु सबसे पहली है जो frequency है वह है 1461 होरिजेंटल 12490 तो इस frequency यहां पर आप देख सकते हैं एक नंबर से लेकर कि नौ नंबर तो अगर दोस्तों आप इन टेस्ट के चल्ट को एड़ करना चाहते हैं तो simply आपको क्या करना होगा, कि आपका remote का menu बटन आपको दबाना होगा और menu बटन दबाने के बाद दोस्तों simply आपको चले जाना है add new program में और add new program में जाने के लिए दोस्तों आपको सबसे प्रोग्राम सेटप में जाना होगा और उसके बाद में simply यहाँ पर आपको add new program का option मिलता है तो simply इसके अंदर चले जाना है और इस प्रकार से जो frequency setup आपके सामने है सेम इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप frequency add कर लिजिए और यहाँ पर बस आपको change करना है जो कि सबसे नीचे यहाँ पर जो mode है इसको यहाँ पर आपको free करना है जो कि अभी यहाँ पर all हो रहा है तो यह दोस्तों यहाँ पर इसका frequency setup है इन no channel के लिए तो अगर दोस्तों यह no channel आपके setbox में add नहीं है और इनको आप add करना चाहते हैं तो इसके लिए simply आप add new program में जाएए और यह frequency आप add कीजिए और यहाँ पर निचे जो signal quality है वो लेकर के आईए और simply remote का ok बटन आप दबा दीजिए सारे के सारे channel आपके setbox में add हो जाएंगे तो चले दोस्तों अब मैं आपको दूसरी frequency बताता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों दूसरी frequency के लिए चलिए हम यहाँ से बेख चलते हैं और यहाँ पर आप देखते हैं no number के बाद में एक दूसरी frequency हमको यहाँ पर मिलती है 11489 horizontal 14490 यानि कि 11479 horizontal 144090 यह frequency है तो इसके उपर हमको यहाँ पर एक mhrd का channel मिलता है और एक यहाँ पर बंदे गुजरात का channel मिलता है तो अगर दोस्तों आपके setup box में यह channel add नहीं है और आप इन channel को add करना चाहते हैं तो simply आपको क्या करना है वापस menu बटन दवाना है और menu बटन दवाने के बाद दोस्तों यहाँ पर वापस आपको चला जाना है program setup में और फिर उसके बाद में यहाँ पर चला जाना है add new program में तो आपके सामने इस channel की जो frequency है उसका setup आपके सामने खुल के आ जाएगा तो यह frequency आप set करने के बाद नीचे जो mode है उसके अंदर आपको simply यहाँ पर free कर देना है और यहाँ पर नीचे signal quality लेकर के आना है और simply remote का ok बटन दबाना है तो यह frequency दोस्तों आपके setup box में add हो जाएगी तो अभी तक हमने यहाँ पर दो frequency देख ली है जिसके उपर हमको यहाँ पर कुछ खास channel देखने को नहीं मिले है तो अब चले हैं दोस्तों यहाँ पर वापस बेख चलते हैं और आप देखते हैं यहाँ पर तीसरी frequency तो तीसरी frequency दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको वंदे गुजरात के 12, 13, 14, 15 और 16 यहाँ पर आपको चैनल मिलते हैं इसके लाब यहाँ पर डिडी डिगी सला के नाम से एक चैनल मिलता है और यहाँ पर फिर आगे दूसरी फिक्वेंसी आ जाती है तो यहाँ पर अगर आपके सेटप बॉक्स में यह चैनल नहीं आते हैं और आप इनको एड करना चाहते हैं तो सिंपली आपको इस फिक्वेंसी का यूज करना होगा इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है सिंपली वापस मैन्यू बटन दबाना है और प्रोग्राम सेटप में जाना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं एड न्यू प्रोग्राम में जाने के बाद यह फिक्वेंसी सेटप है तो जो फिक्वेंसी आपको नजर आ रहे हैं यह सारी की सारी जो फिक्वेंसी हैं उनी चैनल के हैं बन्देगुजरात वाले चैनल की तो आपके सेटवाक्स में तो अगर सेटों अगर ईड़ करते हैं तो आपको यह जो पेरामीटर के सामने नजर आहरे यह यह feeling को एड़ करना होगा अपने सैट रवक्स में और यहां पर सिगनल लाकरके Simply Remote का OK बटन आपको दबाना होगा तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पर तीसरी फिक्वेंसी बता देता हूँ तो तीसरी फिक्वेंसी में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे हमको मिलते हैं यहाँ पर दूर दस्तों की काफी सारे चेनल जिसकी फिक्वेंसी दोस्तों यहाँ पर है 11.090 वर्टिकल 29500 अलाकि यहाँ पर 11.090 लिखा है लेकिन यहाँ पर 11.090 आप डाल सकते हैं इन पर दोस्तों दूर दस्तों की काफी सारे यहाँ पर चेनल मिलते हैं इसे दोस्तों यहाँ पर काफी सारे चेनल मिलते हैं तो मनोरजन गरार दोस्तों यहाँ पर अलग फिक्वेंसी मिलता है बाकी दोस्तों यहाँ पर यह काफी सारे चेनल हैं 22-22 चेनल यहाँ पर आपको 11.090 वर्टिकल 29,500 पर मिलते हैं तो अगर आपके सेटब बॉक्स में यह फिक्वेंसी एड नहीं है तो आपके सेटब बॉक्स में काफी सारे चेनल आपको कम देखने को मिलेंगे तो अगर दोस्तों आपके setup box में ये channel नहीं आते हैं ग्यारा जिरो नब्बे वाले, before you movies, before you भोषपूरी ऐसे ये channel नहीं आते हैं तो आपको क्या करना है simply ये channel को manually add करना है manually add करने लिए दोस्तों आपको remote का menu बटन दबाना है और simply वापस program setup में जाना है और add new program में जाना है और यहाँ पर ये जो frequency आपके सामने नजर आ रही है वो frequency दोस्तों आपको add new program में जाकर करके डालना है और simply यहाँ पर signal quality आपको ले करके आना है और signal quality आने के बाद दोस्तों यहाँ पर simply remote का आपको remote का जो है तो यहां पर आप देख सकते हैं गयारा जीनुनबय के बाद पाल ना can be को इस किलों 1050 इस से फिक्वेंसी को मिलते है महनु रण्जण ग्राग मिलता है पाफ़тов काफ़ी सार्व मिलते हैं जैसा उसको मिलता है पश्कुर्ट 18 घर हमको मिलता है संसर टीवी मिलता मिलता है इसके लार समराव टीवी मिलता है दंगल मिलता है बुछपरी सिनेमा मिलता है जी बाइसकोप मिलता है एपजी कूल मिलता है गॉल्ड मिन्स मिलता है दाक्यू यहां पर हमको मिलता है तो काफे सारे लोग बोलते कि हमारे सेटप बॉक्स में दंगल है एपजी कूल है गॉल्ड मिन से हैं दाक्यू चैनल नहीं आते हैं हम क्या करें तो इसके लिए दोस्तों आप देख लिजी इस फिक्वेंसी को आप नोट कर लिजी 1170 वर्टिकल 29500 इस फिक्वेंसी को दोस्तों आप एड़ नियू प्रोग्राम में जा करके इंटर कीजिएगा जिसका मैं सेट पर इसी मिलता है गॉल्ड मिलता है दंगल 2 मिलता है और फिर नीचे यहां पर शिर्फट प्लैक्स अलग की कि आ जाते हैं तो यह सारे के सारे चेलें दोस्तों अगर आपके सेटव औक्स में एड़ नहीं है तो सिंप्ले दोस्तों आपको इस फिक्वेंसी को एंटर करना हो होगा इसके दोस्त translationsria Netallo ensure कहाना है वापस को प्रोक्राम सेट अब में जाना है और add program में जाने के बात आप यहां पर देख लिए यह सेटप आपको यहाँ पर डालना है और सिंपल जाते हैं पर डालना होगा तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो नई frequency है वो हहाँ यहाँ पर 11 499ग रर्टिकल 29500 जिसके ओपर दोस्तों यहाँ पर dungle 2 मिलता है, racistic cineplex मिलता है, movie plus मिलता है, manoranjin movie मिलता है, big magic मिलता है, before you cut up मिलता है, manoranjin tv मिलता है और यहाँ पर TV9 भारतवर्स मिलता है आस्ता यहाँ पर मिलता है और यहाँ पर फिल्मेची भोजपुरी मिलता है और जिंग मिलता है जिंग के अलावा दोस्तों यहाँ पर जी अन्मोल सिनेवा मिलता है और NGTV इंडिया मिलता है न्यूस्टुटिफ फॉर्टिंक मिलता है ए यह वाले सारे चेनल नहीं आते हैं तो आपको सिंप्ली रिमोट का मेन्यू बटन दबाना है और प्रोग्राम सेट अप में जाना है और फिर एड़नी प्रोग्राम में जाना है और यहां से थोड़ा बेख चलते हैं एड़नी प्रोग्राम में जाना है उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो setup कुलेगा उसके अंदर यह वाले frequency आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर mode को आपको free करके रखना है और जैसे signal आए simply आपको remote का OK बटक दबा देना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सारे के सारे चैनल की frequency यहाँ पर आपके सामने यह नजर आ यहाँ पर देखते हैं आगे के चैनल तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे हमको यहाँ पर अलग frequency के चैनल मिलते हैं तो यहाँ पर ग्यारा 460 के बाद में हमको मिलती है frequency ग्यारा 510 वर्टिकल 29500 तो इस फिकेंसी पर दोस्तों यहाँ पर काफी सारे चैनल मिल मिलने में आपे सेटाबॉक्स में 1510 वाले फिक्वेंसी में होंगे तो यहां पर इस मोवीस निज़ सब्सक्राइज, A90, Çो नेवा जी इंडिया न्यूज, एंटीव बीट्स, मस्ती, विफोर यू मुजिक, इंडिया ठीवी, न्यूजन, टायम नुनाव भारत, रीपब्लिक भारत, आज तक, एवबी न्यूज, जी न्यूज, जी चित्रमन, जी पंजाबी, और विफोर यू प्लस और अटरंगी, और यहां पर आगे दूसरी frequency के channel आ जाते हैं, तो अगर आपके setup box में दोस्तों ये वाले channel नहीं आते हैं, जी वाले, news वाले, movies वाले, तो आप दोस्तों आपको क्या करना है, simply remote का menu बटन दबाना है, और वापस program setup में आपको जाना है, add new program में जाना है, और यहां पर दोस्तों आपके साम आपके setup box में add हो जाएंगे, चलिए आप दोस्तों मैं आपको नई frequency बताता हूं, नए channel में आपको बताता हूं, तो यहां पर 100 channel हमने देख लिए हैं, 102 channel यहां पर हमने देख लिए थे, इसके बाब दोस्तों यहां पर 103 number से अलग frequency आ जाती है, 1159 vertical 29500, तो आप इसको ग्यार आप नहीं पड़ता है, तो यह 1150 vertical 29500 यह frequency है, तो इस frequency में दोस्तों हमको यहां पर दूर दस्तन के काफी सारे channel मिलते हैं, और अलग-लग state के अलग-लग language में यहां पर दूर दस्तन के सारे के सारे channel मिलते हैं, जैसे कि DD UP, DD भारती, DD राज्तान, और DD sport भी दोस्तों इसी frequency मे नहीं है, और दूर दस्तन के सारे channel एड नहीं है, तो आपको simply क्या करना है, दोस्तों वापस remote का menu बटन दबाना है, तो यहां पर देख सकते हैं, दूर दस्तन के काफी सारे channel हैं, अलग-लग language में, अलग-लग state के नाम से यहां पर काफी सारे channel है, DD Bangla, DD Udia, DD Assam, यह वाले क साफे सारे channel है, तो अगर दोस्तों आपके setup box में यह channel नहीं है, तो आपको simply remote का menu बटन दबाना है, और उसके बाद में दोस्तों यहां पर वापस आपको program setup में जा कर गे, add new program में जाना है, और यहां पर जो setup खुलेगा, उसके अंदर यह वाले frequency आपको enter कर देना है, same to same, य यह सारे के सारी जो frequency है, उनी channel की है, जो मैंने आपको भी बताया है, और simply यहां पर mode free कर देना है, remote का ok बटन आपको दबा देना है, यहां पर signal quality आने के बाद, तो यह सारे channel आपके setup box में add हो जाएंगे, तो 11.550 के बाद में दोस्तों यहां पर जो frequency है, तो आपको बता दे इस पर दोस्तों यहां पर दूरदर्सन, स्वायम, PR के नाम से काफी सारे channel मिलते हैं, तो अगर आपके setup box में यह channel नहीं है, तो simply आपको क्या करना है वापस, remote का menu बटन दबाना है, और menu बटन दबाने के बाद दोस्तों वापस आपको जो है, प्रोग्राम setup में जाना है, औ तो remote का ok बटन दबाना है, तो यह सारे channel आपके setup box में add हो जाएंगे, चलिए अब हम यहां पर बेख चलते हैं, और एक बार और हम यहां पर बताते हैं आपको frequency, तो यहां पर स्वायम, PR के 22 यहां पर channel मिलते हैं, तो यहां पर दोस्तों 11.590 के बाद में हमको frequency मिलती है, 11.6 वर्टिकल 29500, हलाकि यहां पर 11.669 वर्टिकल 29500 लिखा रहा है, लेकिन इसको आप 11.670 वर्टिकल 29500 मानके चले, और इसी frequency भी दोस्तों हमको यहां पर स्वायम के नाम से 45 channel मिल जाते हैं, और इसके लाब यहां पर PME विध्या के नाम से भी हमको काफी सारे channel मिल जाते हैं, तो अगर आपके setup box में यह channel एड़ नहीं है, और आप इन channel को एड़ करना चाहते हैं, तो इनको एड़ करने के लिए दोस्तों आपको simply remote का menu बटन प्रेस करना है, program setup में जा रहा है, add new program में जा रहा है, और यह वाली जो frequency हैं, वो आपको यहां पर enter करना है, आपकी setup में, और इसको mode को free करना है, और simply remote का ok button दबाना है, यहां पर signal quality आने के बाद में, तो यह सारे channel आपके setup box में add हो जाएंगे, इस तरीके से दोस्तों मेरे यहां पर total 10 frequency यां बताई है, तो इस तरीके से दोस्तों आपके setup box में अगर कोई भी channel add नहीं है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, और जो channel आपके setup box में add नहीं है, उस channel के दोस्तों यहां पर frequency आपको डालना है, add new program में जा करके, और simply यहां पर सबसे पहले signal intensity चेक अना है उपर, उसके बाद यहां पर signal quality आपको लेकर के आना है, 60% के आसपास, इससे उपर आये तो बहुत अच्छी बात है, आपके जो channel के quality है, वो थोड़ी अच्छी हो जाएगी, लेकिन 60% से अगर कम है, 50% से भी कम है, तो आपके setup box में हो सकता है, सारे channel add नहीं हो, तो यहां पर दोस्तों बारी बारी से मैंने 10 की 10 frequency यहां पर बता दी है, जिसमें दोस्तों मैंने यहां पर पांच ऐसी frequency आप बता हैं, तो यहां पर जो ज्यादा चेरा दिखाने वाले जो frequency है, सबसे पहली frequency है, ग्यारा 550 वर्टिकल 29,500, तो इसको आप नोट कर सकते हैं, उसके बार जो दूसरी frequency है, वो है 11090 वर्टिकल 29,500, इस पर भी दोस्तों यहां पर काफी शारे हमको channel देखने हो को मिलते हैं, कि हमको ज्यादा channel देखने को मिलते हैं, वो दोस्तों यहां पर 11470 वर्टिकल 29,500, इस पर भी दोस्तों हमको 22 चेरा यहां पर देखने को मिलते हैं, इसके लाब दोस्तों चोती जो frequency है, वो है 11170 वर्टिकल 29,500, और पांच जबी frequency है, 11510 वर्टिकल 29,500, तो यह 5 ऐसी frequency हैं आपको mostly ज्यादा channel देखने को मिलते हैं, इसके लाब 5 और ऐसी frequency हैं, जिस पे भी आपको काफि सारे channel देखने को मिलते हैं, तो इसके लिए दोस्तों यहां पर जो पहली frequency हैं, वो 11461, होर्जेंटल 12490 हैं, और उसके बाब दूसरी frequency है, वो है 11470, होर्जेंटल 14490, और त आज ही frequency हैं, 11670, वर्टिकल 29500, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको यहां पर completely channel लिस्ट बताई है, completely channel की यहां पर frequency बताई है, पूरा का पूरा frequency setup में आपको बताया है, ताकि दोस्तों आपको अपने setup box में channel add करने में कोई परेशानी नहों, अगर आपके setup box में क पूरू शेर कीजिएगा, और दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया, तो play channel को subscribe कीजिएगा, ताकि इसी तरह की जायरकारी आपको मिलती रहें, तो मिलते हैं दोस्तों आगे एक next वीडियो में